नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। आज Supreme Court ने kanwar yatra-नेमप्लेट विवाद पर बड़ा फैसला सुनाया है, जहां पर इस मामले पर Supreme Court ने अंतरिम रोक लगा दी है। साथ ही मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के सरकार को नोटिस भी जारी किया गया है। Supreme Court में आज kanwar yatra-नेमप्लेट विवाद मामले में सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने उस फैसले पर अंतरिम रोक लगा दी जिसमें कांवड़ रूट पर दुकानदारों को अपनी पहचान बताने को कहा गया था। अदालत ने कहा कि दुकानदारों को अपना नाम या पहचान बताने की जरूरत नहीं है। वहीं कोर्ट ने कहा कि दुकानदारों को बस ये बताने की जरूरत है कि वो किस प्रकार का खाना बेच रहे हैं। दुकानदारों को ये बताने की जरूरत है कि वो खाना शाकाहारी है या मांसाहारी, ये उजागर करने की जरूरत है। वहीं संबंध में कोर्ट ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश सरकार को नोटिस जारी किया है। साथ ही अदालत ने यह भी कहा है कि अगर याचिकाकर्ता अन्य राज्यों को भी इसमें शामिल करना चाहते हैं तो उन राज्यों को भी नोटिस जारी किया जाएगा। बता दें, NGO association of protection of civil rights ने उत्तर प्रदेश सरकार के आदेश को Supreme Court में चुनौती दी थी। तो वहीं सोमवार को जस्टिस हृषिकेश राय और जस्टिस एसवीएन भट्टी की पीठ ने इस पर सुनवाई की। मामले पर सुनवाई के दौरान एनजीओ की ओर से पेश वकील सीयू सिंह ने कहा कि यूपी सरकार के इस फैसले का कोई संवैधानिक अधिकार नहीं है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। कोई भी कानून पुलिस कमिश्नर को इस तरह की शक्तियां नहीं देता। सड़क किनारे चाय की दुकान या ठेला लगाने वाले दुकानदार की ओर से इस, इस तरह की नेम प्लेट लगाने के आदेश देने से कुछ फायदा नहीं होगा। बता दें कि यूपी में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांवड़ यात्रा से पहले जरूरी निर्देश जारी किए थे। सरकार के मुताबिक सड़क किनारे ठेले समेत हर खाद्य पदार्थ की दुकानों के मालिकों को अपने नाम का बोर्ड लगाना जरूरी कर दिया गया था। इस नियम की शुरुआत मुजफ्फरनगर से शुरू हुई थी। वहां स्थानीय प्रशासन ने कांवड़ यात्रियों के रास्ते में पड़ने वाली दुकानों पर उनके मालिक और संचालक के नाम लिखने के निर्देश दिए गए थे। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 19 जुलाई को अफसरों के साथ समीक्षा बैठक की थी और पूरे प्रदेश में कांवड़ यात्रियों के रास्ते में पड़ने वाली हर दुकान के मालिक और उनके संचालक का नाम लिखने का निर्देश दिया था। वहीं मुख्यमंत्री ने हलाल प्रोडक्ट्स बेचने वालों पर भी कार्रवाई करने का आदेश, आदेश दिया था। तो देखिए, Supreme Court ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश को बड़ा झटका दिया है, जहां पर इन तीनों राज्यों की सरकार का कहना था कि कांवड़ यात्रियों के रास्ते में पड़ने वाले एक एक दुकान अपने मालिक और जो संचालक है वो अपना नाम प्लेट लगाए। तो इस पर अब Supreme Court ने बड़ा आदेश दिया है। Supreme Court की टिप्पणी आई है और उन्होंने इस मामले पर अंतरिम रोक लगा दी है। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें News4Nation।